तो देखो भाई ऑफिशियल सर्दियों का सीज़न आ चुका है तो मैंने निकाल लिया घर पे इस तरीके से वाइट वाला बटर। भैया, इसका स्वाद ना पराठों के साथ नेक्स्ट लेवल ही आता है। बस ये मक्खन मिल जाए और साथ में पराठे मिल जाए और कुछ चाहिए ही नहीं। तो आओ चलो बनाते हैं विंटर स्पेशल मेथी के मसाला पराठे, जिसे बनाना बहुत आसान है और जो खाने में भी एकदम लाइट है और साथ साथ में इतने हेल्दी हैं कि बस मज़ा ही आ जाएगा। एक पराठा अगर आपका बच्चा भी खा ले तो बस फिर उसका ब्लड लेवल भी अलग ही तरीके से जो है इंक्रीज़ हो जाएगा और साथ साथ हेयरफॉल की प्रॉब्लम भी नहीं होगी और बोन्स भी स्ट्रांग रहेंगी। तो हेलो मेरे बावर्चियों, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते। कैसे हैं आप लोग? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैंने ले ली है मेथी और इस तरीके से ना सारी डंडियाँ हटा के मेथी को एक पतीली में डाल देंगे। उसके बाद इस मेथी के अंदर हम डालेंगे खूब सारा पानी। नॉर्मल यहाँ पे पानी मैं यूज़ कर रही हूँ और अच्छे से मेथी को एक से दो बार हंगाल के बिल्कुल अच्छे से साफ़ कर लेंगे ताकि सारी जो मिट्टी है मेथी में वो निकल जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेथी को अच्छे तरीके से हमने साफ़ कर लिया है और अच्छे से अब हम इसे वॉश कर लेंगे। बस एक बार अगर आपकी मेथी वॉश हो गई ना तो तो फिर ये पराठे बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल हो जाएँगे। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मेथी को मैंने वॉश कर लिया है। दो तीन बार अच्छे से मसल लेंगे और अच्छे तरीके से ये मेथी बिल्कुल वॉश हो गई है हरी भरी। अब हमें करना ये है कि ये सारी मेथी हमें एक साइड निकाल लेनी है। दो तीन बार हम इसे पानी से निकाल लेंगे तो इससे ये मेथी जो है सारी की सारी मिट्टी इसकी निकल जाएगी। तो यहाँ पे अब सारी अच्छी धुली हुई मेथी हम साइड में निकाल लेंगे। अब यहाँ पे आप चाहें तो जूसर भी ले सकते हैं, ग्राइंडर भी ले सकते हैं या बारीक काट भी सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ ग्राइंडर, तो यहाँ पे इसके अंदर सारी मेथी हम डाल देंगे। तो यहाँ पे ऊपर तक मैंने मेथी भर दी है। अब इसमें आधा कप पानी डाल के इसे पीस लेंगे। पीसने के बाद कुछ इस तरीके से मेथी का पेस्ट आपके पास रेडी होगा। मसालों में इसमें जाएगा एक चम्मच के करीब लाल मिर्ची का पाउडर, साथ साथ में इसमें जाएगा एक ही चम्मच के करीब नमक। नमक अच्छे से हम इसमें मिक्स कर देंगे और ये लाल मिर्ची का पाउडर भी इसमें मिक्स कर देंगे। अब इसके अंदर जाएगा आटा, तो यहाँ पे आपको लेना है दो बड़े कप के करीब गेहूँ का आटा। आप यहाँ पे मल्टीग्रेन आटा भी यूज़ कर सकते हैं ताकि ये रोटी और भी ज़्यादा जो है पौष्टिक बन जाए। तो यहाँ पे मैं नॉर्मल गेहूँ का आटा ले रही हूँ अभी और दो कप आटे डालने के तो यहाँ देखिए अब हल्के हल्के हाथ से हमें आटे को लगा लेना है और इसके अंदर ना अब और ज़्यादा हमें पानी या कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। जब आपको लगे कि पूरा आटा बंध चुका है और फिर भी पानी आपको कम लगे तभी आप ऐड कीजिएगा, क्योंकि मेथी ऑलरेडी इतने ज़्यादा अच्छे से मेथी का रस और मेथी का पानी जो है वो अच्छे से इस आटे में घुल जाता है। तो यहाँ पे अब हम इसे लगा लेंगे। एकदम सॉफ्ट सा डो हमें लगाना है। मैं फिर से कह रही हूँ एक्स्ट्रा पानी अगर आपको लगे तभी डालिएगा, अदरवाइज़ ये इतने पानी में सफिशिएंटली आटा गूंद जाता है।
अब इसको हल्के हाथों से दोनों साइड से मसलते हुए हमने आटे को लगा लेना है। और आटा जो है ना बहुत टाइम लगा के भी अगर आप जिस तरीके से लगाएँगे ना तो वैसा ही उतना ही वो उतना ज़्यादा सॉफ्ट होता रहेगा। तो एकदम अच्छे से इसे नीड कर लेंगे हम और ये हमारा आटा जो है ना वो रेडी हो जाएगा। अब इसके बाद ना इसके आप रोटियाँ भी बना सकते हैं, चाहे तो पतली पतली, और उसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। अगर आप किसी जर्नी पे जा रहे हैं या ट्रैवल कर रहे हैं तो 12-13 घंटे के करीब ये रोटियाँ बिल्कुल ख़राब नहीं होती हैं और खाने में ये बहुत डिलीशियस लगती हैं। अदरवाइज़ अगर आपको ताज़ा ताज़ा खाना है तो मेरी तरह घर पे मक्खन निकालिए वाइट वाला और फिर उसको अच्छे तरीके से मेथी के मसाला पराठों के साथ एंजॉय कीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मेरा मक्खन की रेसिपी है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी कि मलाई से मक्खन किस तरीके से निकालते हैं। वो भी वीडियो मैंने डाल रखी है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कीजिए और वो वीडियो भी देखिए। घर का देसी मक्खन और देसी पराठे का मज़ा ही कुछ और है। तो आटा बिल्कुल रेडी है, सॉफ्ट सा। अब हम इसकी छोटी सी पिट्ठी ले लेंगे। अब इसको हम सूखे आटे में रोल कर लेंगे। अब अच्छे से इसको हमने कर लेना है बेलन से एकदम। इसकी रोटी ना ज़्यादा पतली होनी चाहिए ना ज़्यादा मोटी होनी चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अच्छे से हमारी ये जो रोटी है वो बन के बिल्कुल रेडी है। ना ज़्यादा पतली होना चाहिए पराठा और ना ही ज़्यादा मोटा होना चाहिए। तो यहाँ पे ये रोटी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तवे को हमने गर्म करने के लिए ऑन करके छोड़ दिया है। आप चाहें तो इसे चूल्हे पे भी बना के ट्राई कर सकते हैं, उस पर भी बहुत ही टेस्टी मेथी की रोटी का टेस्ट आता है। लेकिन आपके पास अगर चूल्हा नहीं है तो नॉर्मल गैस पे भी आप इसे बना के खा सकते हैं। और साथ साथ में ना अगर आप अपने बच्चों को ये रोटी खिलाएंगे तो वैसे तो बच्चे मेथी कड़वी है कड़वी है बोल के नहीं खाएंगे, लेकिन अगर आप इस तरीके से बटर लगा के अपने मेथी के पराठे के छोटे छोटे टुकड़े काट के उनको खिलाएंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे से बच्चे भी मेथी खा लेंगे। और मेथी के गुण तो आपको पता ही हैं। अब ये देखिए ये रोटी दोनों साइड से हल्का ब्राउन हो जाए तो इसके ऊपर हल्का सा मैंने ऑयल लगाया और दोनों तरफ उसी ऑयल में इसको सेक लिया है। आप चाहें तो घी में भी इसे सेक सकते हैं या बटर में भी इसे सेक सकते हैं। ये गर्मा गर्म हमारे मेथी के पराठे बनके बिल्कुल रेडी हैं। ठंडा ठंडा दही, साथ में देसी मक्खन लेंगे और मस्त इसे इंजॉय करेंगे। आप इसे गुड़ की पिट्ठी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। सो I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो आपको तो पता ही है क्या करना है। फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, और नीचे comment करके मुझे ज़रूर बताइए वीडियो आपको कैसी लगी। और अगर आपको चाहिए ये देसी मक्खन की रेसिपी तो नीचे comment कीजिए, मैं आपको लिंक ज़रूर शेयर करूँगी कि मलाई से मैंने घर पे इतना स्मूथ टेस्टी यमी सा मक्खन कैसे बनाया था, जो कि खाने में था हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड और साथ साथ में इसके बेनिफिशियल बहुत सारे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें मेथी और मक्खन का मैं कर रही हूँ इंजॉय। आप भी इंजॉय कीजिए अपनी विंटर्स को।